नमस्कार दोस्तों मेरा नामे प्रणाय आप सब लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक और एक्साइटिंग वीडियो में आज इस वीडियो में मैं आपको एक यूनिक तर्मामेटर दिखाने वाला हूं जिसका फंक्चन जो है रेगलर तर्मामेटर से तोड़ा बह इसका फंक्चन केसा है और इसका पर्फॉमेंस केसा होता है यह सब कुछ आज इस वीडियो में देखेंगे मेरे साथ यानि पी यार टेक के साथ तो दोस्तों वो यूनिक तर्मामेटर जो है यही है इसका नाम है इक्वी नॉक्स नॉन कॉन्टाक्ट इंफ्रारे तर्मामेटर तो दोस्तों इसका पर्फॉमेंस केसा होता है और इसमें क्या के ने ने फीचर आते हैं यह सब कुछ आज इस वीडियो में देखेंगे उससे पहले इस कान बॉक्सिंग शुरू करते हैं चलिए शुरू करते है तो दोस्तों यह रहा तर्मा मिटर का बॉक्स काफी स्टैनेड़ पाकेज़िंग में आता है दोस्तों और ऑicesह उपर लिका गया है उड़ीनाक्स और उसके नीचे आपको नॉन क्वौन्टाक्ट इंफ्ररे तर्मामेटर इसका नाम देख सकते हैं और राइट इसके नी टेंपरेचर सर्फेस टेंपरेचर हाई टेंपरेचर अलारम मेमोराइज 32 टेस्ट डाटा और ट्री कलर बैक लाइट्स जो है फाइफ फीचर्स इसमें आपको एक की साथ देखने को मिल जाएंगे दूसरी तरफ देखेंगे तो या पर आपको MRP प्राइसिंग देखने को मिल चैनल पैकेजिंग में आता है यह रहा हमारा तर्मामेटर बबुल व्रैप में देखने को मिल जाएगा तो चलिए इसको ओपेन करते है काफी सेक्यूरली पैक होके आता है दोस्तों तो यह रहा इसको साइल में रखते है और बॉक्स के अंदर आपको यूजर मैन्यूल दे देखने को मिल जाएगा और आपको यूजर मैन्यूल देख सकते है या पर इसे किस तरह कंडिशन में यूज करना है इसका टेंपरेचर लेवेल केसा होता है यह सब कुछ देख सकते है इस बॉक्स के अंदर आपको दो बैटरीस कंपनी ही देता है यह रहा है वो बैटरीस तो यह सब कुछ accessories जो है इस box के अंदर देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तों यह रहा thermometer तो चलिए इसमें batteries insert करते हैं यह mainly दो AAA batteries को insert करना होगा इसा आप pencil cells भी कह सकते हैं दोस्तों तो इस तरह लगाने के बाद cap को close कर देते हैं इस तरह और यह आपको on button पर tap करेंगे तो यह on हो जाएगा तो दोस्तों यह green color का light जो है आपको देखने को मिल जाएगा इसका display जो है around 2 inches का है दोस्तों 2, 2, 1,5 inches आपको देखने को मिल जाएगा आपको 3 buttons देखने को मिल जाएंगे mainly एक button जो है foreign heat and celsius को convert करने के लिए है दूसरा है mode button देखने को मिल जाएगा और इससे आप tap करेंगे तो most जो है different differently change होते रहेंगे जैसे की room, surface temperature और एक बार दबाएंगे तो body तो दोस्तों इस तरह आप देख सकते है तो यह रहा वो pointer इससे आप measure कर सकते है यह around 75 grams है without batteries आप आपको देखने को मिल जाएगा यह compact है दोस्तों अच्छी तरह आप 3 to 5 cm का distance में temperature जो है high हो तो screen का color जो है red color में convert हो जाएगा और अगर अपना body का temperature low हो तो यह screen का light जो है yellow color में convert हो जाएगा अगर regular temperature में हो तो इस तरह आपको green color ही देखने को मिल जाएगा और mainly body को measure करने के लिए 3 to 5 cm use करना होगा तो दोस्तों इस thermometer जो है अपना body temperature कैसा measure करता है वो भी one second में चलिए मैं आपको दिखाता हूँ mainly आपको इसे mode के press करके body में लाना होगा body mode में यह आपर आपको head के ऊपर इस तरह 2-3 inches gap से रखना होगा और यह आपर जो भी on and scan of button जो है इसे आपको press करना होगा जैसे कि इस तरह लगा के इस तरह लगाना होगा अपना body का temperature जो है यह आप measure कर सकते तो आप इस thermometer को use करके room temperature भी measure कर सकते हैं दोस्तो simply आपको mode को use करके room पे लागा ना होगा अपना mode को जो है इस तरह आप कहा पर भी room के ऊपर point out करके scan button पे press करेंगे तो अपना room का temperature जो है यह आपको इस तरह का देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों इस तरह room temperature temperature measure कर सकते हैं उसी तरह कोई surface temperature को जो है असान इसे temperature जो है measure कर सकते हैं बोले तो कोई भी object के उपर आप सिर्फ point out करके scan के उपर प्रेस करेंगे तो उसका temperature जो है आपको इस डिस्पले में आपको देखने को मिल जाएगा वो भी 2 degrees में foreign heat and Celsius में दोलों में आपको देखने को म तो दोस्ते यह रहा तर्मामेटर मेरे हाथ में है तो चैस फोन का temperature कितना है तो चलिए measure करते हैं में अपना तर्मामेटर में mode का option यूज़ करके आपको surface temperature का mode में लाना होगा तो इस तरह लाने के बाद अपना scan button को यूज़ करके point out करके scan करना होगा या पर scan करने के बाद टेंपरेचर जो है यह डिटेट कर चुका है यह मेनली 91.0 foreign heat में है दोस्तो तो चलिए इससे celsius में measure करते हैं सिंपले आपको इस बटन पर टाप करके इस तरह pointed करने के बाद scan करेंगे तो आपको phone का temperature जो है इस तरह measure कर सकते हैं इस तर्मामेटर को यूज करके तो दोस्तो इस नॉन contact infrared thermometer को यूज करके आप किसी भी का temperature जो है वन सेकंड में measure कर सकते हैं तो दोस्तो वह भी दो डिग्री में foreign heat में celsius में आशा करता हूं आपको यह पसंद आए होगी आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए वरना डिस्लाइक कीजिए शेर कीजिए अपना friends and family members से साथ और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइक को प्रस कीजिए फो मो टेक updates के लिए और इस ब्राजट को बाई करना चाहते हो तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे चुका हूँ वह आप आप जाके इस प्राड़क को बाई कर सकते हैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आए होगी जरूर लाइक करके जाईए तब तक मैं हूँ आप आप यार सानिंग आउट